नमस्कार दोस्तों, हमारा जो हिस्ट्री का रैपिड फायर सीरीज चल रही थी, जिसमें हम हिस्ट्री के पोर्शन सारे क्वेश्चन जो बैक ईयर में आए उसको रिवीजन कर रहे थे, इसका आज ये दूसरा वीडियो है जिसमें हम गुप्त काल से पढ़ने जा रहे हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करिए और अपने सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। इसमें हम यूपी पीसीएस से संबंधित जितने भी प्रश्न आए हुए हैं अब तक, पूर्वगामी जितनी भी परीक्षाएँ हुई हैं उनसे जो प्रश्न आए हैं वो देख रहे हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं। चलिए, मंदसौर प्रशस्ति उपलब्धियों का विवरण प्रस्तुत करता है कुमार गुप्त करता है। शक शक विजय के संदर्भ में सबसे प्रबल प्रमाण नरेश की रजत मुद्रा है कौन सा? चंद्रगुप्त द्वितीय। रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था। भारत का नेपोलियन के नाम से जाना जाता है समुद्रगुप्त जाना जाता है। शक विजेता जाना जाता है कौन सा? चंद्रगुप्त द्वितीय जाने जाते हैं। गुप्त शासक जिन्होंने हूणों पर विजय प्राप्त की वो थे स्कंदगुप्त थे। गुप्त स्वर्ण मुद्रा को कहा जाता है दीनार कहा जाता है। गुप्त अभिलेख में दीनार जिसका वाचक है वह कैसे है? वह कांस्य के सिक्के हैं। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखिक साक्ष्य प्राप्त हुआ है एरण अभिलेख से। चार सौ सैंतीस से अड़तीस ईस्वी में मंदसौर अभिलेख में एक भव्य सूर्य मंदिर का निर्माण का उल्लेख मिलता है रेशम बुनकरों श्रेणियों का। सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली बुद्ध प्रतिमा कालांकित है, वह है गुप्त काल की। प्राचीन भारत में वह वंश जिसने शासनकाल को स्वर्ण युग कहा वो कौन था? गुप्त काल था। राजवंश जो हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुए वो थे गुप्त। भाग और बलि थे राजस्व के स्रोत। अधोलिखित में गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है दीनार। भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा है सांख्य। कर्म का सिद्धांत संबंधित है मीमांसा से। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं पतंजलि हैं। न्याय दर्शन को प्रचलित किया था किसने? गौतम बुद्ध ने किया था, गौतम ने किया था, सॉरी। न्याय दर्शन को प्रचलित किसने किया था? गौतम ने किया था। भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदाय में विभेदिक लक्षण है वेदों के प्रामाणिकता की आस्था से। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। काम रूप में वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाया शंकर देव ने।
बीजगणित के क्षेत्र में योगदान के लिए विशेष रूप से जाने जाते हैं भास्कर। कालिदास द्वारा रचित मालविकी अग्निमित्रम नामक आ, आ, का नायक था कौन? अग्निमित्र। कायस्थ जाति का सर्वप्रथम उल्लेख किया है याज्ञवल्क्य ने किया है। दास मुक्ति के अनुष्ठान का विधान सर्वप्रथम किया था नारद ने। पुंडवर्धन भुक्त अवस्थित थी कहाँ? उत्तरी बंग, उत्तर बंगाल में। गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार संचालित होता था ताम्रलिपि बंदरगाह से होता था, ये याद रखिएगा। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखी संदर्भ प्राप्त होता है एरण अभिलेख से। कुमार गुप्त सेकंड सॉरी फ़र्स्ट के मंदसौर अभिलेख का उल्लेख, मंदसौर अभिलेख का उल्लेख देखेंगे। सॉरी ये गलत हो गया। रेशम बुनकर से चांदी के सिक्के जारी करने वाला प्रथम शासक कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था। समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर विकास किसका लेख मिलता है? वो है जहांगीर का। तो समुद्रगुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख है उसमें जहांगीर का भी उल्लेख मिलता है। वह शासक, वह गुप्त शासक जिसको पहली बार अभिलेख जारी करने का दायित्व दिया गया, दायित्व दिया जाता है, वह था समुद्रगुप्त। जो अभिलेख जारी किया था वो समुद्रगुप्त जारी किया था। गुप्त शासक जिसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है वह समुद्रगुप्त है। अब गुप्तोत्तर काल को हम देखेंगे। बाणभट्ट की हर्षचरित्र, बाणभट्ट की हर्ष हर्षचरित्र के किस मौर्यकालीन शासक का उल्लेख है? वो है बृहदत्त है। अब विदेशी यात्रा देख लेते हैं। अब भारत में भ्रमण का समय देख लेते हैं। भाई अब देखिए पीसेस में ऐसे ही प्रश्न आएँगे, तीन चार प्रश्न तो आपको ऐसे मिलेंगे ही, तो इसको बहुत ध्यान से रट रट लीजिएगा। फयान कब आया था? तीन सौ निन्यानवे से, से आप चार सौ चौदह। वेंगसांग कब आया था? छः सौ उनतीस से छः सौ छः सौ पैंतालीस तक। इत्सांग आया था छः सौ इकहत्तर बहत्तर में आया था और तिरानवे चौरानवे में चला गया था। अल मसूदी आया था नौ सौ पंद्रह में आया था और नौ सौ सोलह में चला गया था। अब देखते हैं आगे। राजा जिसको जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुना गया वो था गोपाल, नंदीवर्मन और पालव मल था, पल्लव मल था। स्तूप जिसमें आर्य स्तंभ की विशेषताएँ प्राप्त होती हैं वो है अमरावती। स्तूप जिसमें आर्य स्तूप जिसमें आर्य स्तंभ वाले मंच की विशेषता मिलती है वह है अमरावती और नागार्जुन कोंडा।
शासक जिनके चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था वो थे प्रवर सेन प्रथम थे, जिन्होंने चार अश्वमेध यज्ञ किया था। वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित है गुजरात में है। उसके आगे देखते हैं हाँ, कि छठवीं सातवीं शताब्दी में एक मौर्य वंश कहाँ का शासक था? एक मौर्य वंश कहाँ का शासक था? वो था लाट का। अब है कदम्बों की राजधानी बनवासी स्थित है कहाँ? गोवा में। प्रतिहार अभिलेखों के सं, के संदर्भित सिक्के का नाम था द्रम्प था। मध्य प्रदेश के मसूद शहर का निर्माण किया था हर्षवर्धन ने किया था। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक अभिलेखों का आयोजन किया था जो कि कन्नौज तथा प्रयाग में होता था हर पाँच वर्ष में। अब है प्राचीन भारत की स्थापत्य कला देख लेते हैं। वह स्थान जहाँ से शिल्प में विष्णु का वराह अवतार दर्शाया गया वह है उदयगिरी गुफा और विदिशा है। मेहरौली के लौह स्तंभ लेख में उल्लेखित राजा का नाम है चंद्रम। मिलिंद पन्नो राज राजा मिलिंद तथा एक बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद रूप में है, वह भिक्षु थे नागसिंह। एलोरा में गुफाओं और शैलकृत मंदिर हैं हिंदू, बौद्ध और जैन। अजंता और एलोरा में गुफा है, कहाँ ये है? महाराष्ट्र में है। मीनाक्षी मंदिर स्थित है, कहाँ है? मदुरई में है। महाबलीपुरम का सप्तरथ मंदिर बनाया गया है नरसिंह वर्मन द्वारा। महाबलीपुरम में रथ मंदिर का निर्माण कराया गया था पल्लव द्वारा। हीनयान अवस्था का हीनयान अवस्था का विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्य स्थित कहाँ? कार्ले में। एक सौ से अधिक गुफा बौद्ध गुफा है, वह केंद्र है कन्हेरी का है। वह शैल गुफा जिसमें ग्यारह सिरों के बोधिसत्व का अंकन मिलता है वह आप देखेंगे कन्हेरी है। सोमपुर महाविहार निर्माण कराया था धर्मपाल ने। गंधार कला शैली एक संश्लेषण है किसका? भारतीय तथा यूनानी कला का है। गंधार शैली किसका मिश्रण है? भारतीय और यूनानी कला का है। सांची के महान स्तूपों के चार तोरण में से एक का निर्माण सर्वप्रथम हुआ था दक्षिण में। सोनगिरी जहां 108 जैन मंदिर बनाए हुए हैं स्थित है दतिया में। याद रखिएगा कहाँ है? वह दतिया में है। दिलवाड़ा जैन मंदिर स्थित कहाँ है? राजस्थान में है। उड़ीसा के कोणार्क मंदिर का निर्माण कराया था किसने? राजवर राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था। द्रविड़ शैली के मंदिर में गोपुरम से तात्पर्य क्या है? तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिली भवन से है।
अब आगे देखते हैं, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित है? वह है नागर शैली से। गुफा चित्र, गुफा त्रिमूर्ति के लिए विख्यात है एलिफेंटा। चित्रगुप्त स्वामी मंदिर जिसने, जिसे चित्रगुप्त का एक मंदिर, एक एकमात्र मंदिर माना जाता है, वह कहाँ है? कांची में। ओंकारेश्वर का विष्णु मंदिर स्थित है कहाँ? कंबोडिया में। दक्षिण भारत के भगवान रंगनाथ, जिन्हें भगवान वेंकटेश्वर भी कहा जाता है, का मंदिर स्थित है कहाँ? तिरुमल्लम पहाड़ी में है। एलिफेंटा की प्रसिद्ध शैलों को काट कर बनाए गए मंदिरों का श्रेय दिया जाता है किसे? पल्लव को दिया जाता है। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ निर्मित हुआ था शासनकाल में, किसके शासनकाल में? राणा कुंभा के शासनकाल में हुआ था। शैलकृत स्थापत्य का आप, शैलकृत स्थापत्य का आश्चर्य माना जाता है कैलाश मंदिर जो एलोरा का है उसे माना जाता है। वह मंदिर जिसके परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है, जिसे भारत के विशालतम नंदी मूर्ति कहा जाता है, वह वृद्धेश्वर मंदिर में है। चट्टानों को काट कर महाबलीपुरम की मंदिर बनाया गया पल्लव द्वारा। वह स्थान जहां राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा पहाड़ी के से निर्मित गुफा, गुफा मंदिर स्थित है, वो है औरंगाबाद महाराष्ट्र में। गो, गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है, स्थित है दतिया में है। दतिया में है। अभी देखिए यहाँ आया था ये सोनगिरी का 108 जो जैन मंदिर कहाँ स्थित? दतिया में है। और इधर भी देखिए आया है अभी ये गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है, वो कहाँ है? दतिया में है। खजुराहो मंदिर का निर्माण कराया था किसने? चंदेलों ने कराया था। कोंकण मंदिर संबंधित है सूर्य से। द्रविड़ शैली में बना हुआ शिखर है ग्वालियर के तेली मंदिर का। अजंता की चित्रकला दर्शाती है जातक कथाओं को। खजुराहो के मंदिर का निर्माण कराया था चंदेलों ने। बौद्ध, हिंद एवं जैन शैलीकृत गुफाओं एक विद्यमान है कहाँ? एलोरा में। स्तूप सांची, चित्रकारी बाघ की गुफा, कनिष्क का सिरवी मूर्ति मथुरा, दशावतार मंदिर देवगढ़ का है। कहाँ है ये? यूपी में है, ध्यान रखिएगा। पुस्तक और लेखक देख लेते हैं। राम पंचाध्यायी नंद दास, चैतन्य भगवान भागवत ये वृंदावन, वृंदावन दास, चैतन्य मंगल मंगल ये आप देखेंगे जैन, जैनंद। आप भक्तेंगे भक्ति, भक्ति रत्नाकर नरहिर चक्रवर्ती।
रागमाला पुंडरीक वित्थल, रस कौमुदी श्री श्री गाठ, राग विबोध सोमनाथ। उसके बाद देखेंगे चतुर्थ तान प्रकाशन, ये देखेंगे वेंकट रमन का। चिंतामणि द्वारा, चिंतामणि भट्ट द्वारा रचित संस्कृत ग्रंथ चुक संपत्ति का फारसी में अनुवाद कर उसका नाम तूतीनामा रखा किसने? ख्वाजा जियाउद्दीन नखरबी ने किया। मुद्रा राक्षस के लेखक कौन थे? विशाखादत्त। न्याय गौतम, उत्तर मीमांसा बादरायण, पूर्व मीमांसा जैमिनी, वैशेषिक कणाद। चारक संहिता अध्यायों और खंडनों में विभाजित है किसमें? चरक संहिता आप देखेंगे 120 अध्यायों और 8 खंडों में विभाजित है। बौद्ध साहित्य में थेरी गाथा निकाय से संबंधित है खुदरक निकाय। मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? विशाखादत्त। दस कुमारा चरित्रम के रचनाकार हैं कौन है? डांडिन है। कौन है? डांडिन है। The root of ancient India के लेखक हैं डब्ल्यू एस फेयर सर्विस हैं। कल्याण की राज तरंगिणी के आगे बढ़ा कौन? जोनराज एवं श्रीवर हैं। प्राचीन काल के महान महान विधि निर्माता थे कौन? मनु। महाभारत मूलतः जानी जाती है जय संहिता के रूप में। महान जैन महान जैन विद्वान हेमचंद्र किसकी सभा को अलंकृत करते हैं? कुमारपाल को। भोजशाला मंदिर की अधि अधिष्ठिनी देवी कौन थी? भगवत भग, भगवती सरस्वती। मध्यकाल मध्यकालीन भारत में यशस्वी विधिवेत्ता थे, विज्ञानेश्वर थे। मध्यकालीन विद्वान लेखक जो जैन धर्म के अनुयायी थे वो हेमचंद सूरी थे। गीता गोविंद की रचयिता कौन थे? जयचंद थे। काल्पनिक वैज्ञानिक उपकरणों पर पुस्तक लिखी है भोज ने। भारतीय गणितज्ञ जिनसे जिसने दशमलव स्थानिक मान की खोज की थी वो कौन थे? आर्यभट्ट थे। गौड़वाहो के रचयिता कौन थे? वाक्यपति थे। विदेशियों को भारतीय समाज में मनु द्वारा दिया गया सामाजिक स्तर क्या था? विदेशियों द्वारा वो था व्रत क्षत्रियों का था। प्राचीन भारतीय विचारकों में से विधि विधि व्यवस्था को सर्वाधिक व्यवस्थित रूप से व्याख्यायित किया किसने? मनु ने। मानसोल्लासा शीर्ष ग्रंथ की रचना की थी सोमेश्वर थर्ड ने।
सर्ववर्मन जो थे वो असीरगढ़ ताम्रपत्र के हैं। उसके बाद देखेंगे ईश्वर वामन जो है वो जौनपुर प्रस्तर अभिलेख के हैं। फिर ईशा वर्मन जो है वो हर्षण हर्षण पाषाण अभिलेख के हैं। उसके बाद देखेंगे जीवित गुप्त जो है वो दैव वर्ण अभिलेख के हैं। और ये क्वेश्चन आप देखेंगे जो यूपी पीसीएस प्री 2022 में आया है। तो ये सब क्वेश्चन को आप ध्यान करके रखिए। अब चंदेल वंश का प्रथम आ, प्रथम शासक था नत्रुक था। होयसल वंश के प्रथम स्वतंत्र शासक विष्णुवर्धन ने <coughs> अपनी राजधानी बनाई द्वार समुद्रम को। राजवंश जो कन्नौज का आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वो थे पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट। विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थापित किया था किसने? धर्मपाल ने किया था। गोविंद चंद्र गढ़वाल की एक रानी कुमार देवी ने धर्मचक्र जिन विहार बनवाया था कहाँ? सारनाथ में। हरि हिरण्यगर्भ धार्मिक कार्य करता था दंती दुर्ग। उसके बाद रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता था वैष्णव। द्वार समुद्र राजवंश की राजधानी थी होयसल। पाल वंश के संस्थापक थे गोपाल। कदम्ब राज की राजधानी थी वनवासी। समकालीन समाज के पाखंडों एवं भ्रष्ट आचरणों को उद्घाटित करने के लिए अनेक ग्रंथों के लेखक थे कौन? क्षेमेंद्र क्षेमेंद्र थे। चंद्र चंदेल रा, राजा जिसका एक अन्य नाम लक्ष्मण वर्मन था वो थे यशोवर्मन। एक नए सम संवत संचालन का यश प्राप्त है लक्ष्मण सेन को। चंदेल शासक जो महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुए थे वो थे विद्याधर। जोजाक भुक्ति प्राचीन नाम है किसका? बुंदेलखंड का। कलिंग नरेश खारवेल संबंधित है चेदी वंश से। शिक्षा के एक महान केंद्र विक्रमशिला महाविहार का निर्माण कराया था किसने? धर्मपाल ने। राणा कुंभा ने संगीत पर एक ग्रंथ लिखा था, संगीत राज। अब मिसलेनियस देख लेते हैं, जो विविध प्रश्न आते हैं वो देख लेते हैं। वह पूरा स्थल जहाँ से सुपारी के दो कार्बनीकृत बीज प्राप्त हुए हैं, वटगल। शासक और राजवंश देख लेते हैं। गोविंद ये है राष्ट्रकूट वंश के, वत्सराज जो है गुर्जर प्रतिहार के, देवपाल पाल वंश के हैं, नरसिंह वर्मन प्रथम ये पल्लव वंश के हैं। महाराष्ट्र में में औरंगाबाद स्थित कहाँ? अजंता की गुफा।
फिर पर्यटन आकर्षण और स्थल देख लेते हैं। कबीर की समाधि मगहर बस्ती में है। फिर देखेंगे सलीम चिश्ती की दरगाह फतेहपुर सीकरी में है। गो, गोविंद देव मंदिर कहाँ है? वृंदावन में। गौ बौद्ध स्तूप कहाँ है? कुशीनगर में है। पर राजवंश और राज्य प्रतीक देख लेते हैं। परमार का सूर्यदेव, मलय केतु का वराह, चंदेल का राजलक्ष्मी, गुज्जर प्रतिहार का भगवती। अब विहार और स्थान देख लेते हैं। जगदल विहार रामपाल, रामपाल ने बनवाया। विक्रमशिला विहार ये धर्मपाल ने। सोमपुर विहार ये धर्मपाल ने बनवाया। सलबन विहार ये श्री भवदेव ने बनवाया। शासक जिन्हें सिंह द्वीप के विरुद्ध 642 ईस्वी में दो समुद्री अभियान भेजा, वो कौन थे? नरसिंह वर्मन प्रथम थे। प्राचीन श्वेतांबर जैन जैन मंदिर स्थित है कहाँ? पालीताना गुजरात में। विदेशी व्यापार से संबंधित संस्था थी नाना देसी एवं नगरम। उद्दालक अरुणी प्रसिद्ध लेखक थे कुरु पांचाल के। बीजगणित के क्षेत्र में विशेष योगदान किसने दिया? भास्कर ने। पुराणों के अनुसार चंद्रवंशी शासकों का मूल स्थान था प्रतिष्ठानपुर। जो यह है वह अनंत अनंत भी है, जो यहाँ नहीं है वह कहीं नहीं है, कहा गया है महाभारत ग्रंथ में कहा गया है। हिंदू विधि द्वारा मा, मान्य कर था कौन था? उपज का छठा भाग। प्राचीन भारत में सिंचाई टैक्स को कहते थे, प्राचीन भारत में क्या कहते थे? विधक भागा भागम, विधक भागम कहते हैं। वैदिक ग्रंथों के भाष्यकार चारण को आश्रय प्राप्त है विजयनगर राजाओं से। बेसनगर अभिलेख का हेलियोडोरस निवासी था तक्षशिला का। श्रवण वेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा स्थापित की गई थी चामुंडा राय ने। चोलों की राजधानी थी तंजावुर। एम्फोरा जारा एम्फोरा जारा होता था एक लंबा एवं दोनों तरफ हथ हथदार जार। विक्रम संवत का प्रारंभ होता था लगभग सत्तावन ईस्वी पूर्व में। खसरा नामक दस्तावेज के आशय है किससे? राजस्व संबंधित एक दस्तावेज। सामान्यतः पांडवों की राजधानी इंद्रप्रस्थ के साथ पहचान की जाती है पुराने किला दिल्ली से।
अब यहाँ से आप देखेंगे मध्यकालीन भारत हो स्टार्ट होता है। इस तरह देखा जाए तो कुल मिला के डेढ़ घंटे में, यानी कि एक घंटा बीस मिनट, देख सकते हैं टोटल टोटल एक घंटा बीस मिनट में हमने संपूर्ण जो अब तक के यूपी पीसीएस या यूपी, यूपी पीसीएस के द्वारा जितने भी प्रश्न आए हैं, जैसे ये मेंस में आए हैं, कुछ जीएस में आए हैं, किसी और परीक्षा में आए, कानून को एग्जाम जैसी सब में आए हुए हैं, इन सारे प्रश्न को हमने देख लिए हैं। आर ओ ए आर ओ में जो भी प्रश्न आए हैं सब हमने देख लिए हैं, जो हिस्ट्री के एंशिएंट पोर्शन से आते हैं तो हमने उसको देख लिया है। अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में जो स्टार्ट करेंगे वो मध्यकालीन भारत स्टार्ट करेंगे। चलिए वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लग रहा है तो उस चैनल को लाइक करिए, कुछ सुझाव देने हैं तो कमेंट करिए और, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद।